Hello my dear students, so welcome back to my YouTube channel Study With Jyoti. तो आपने लास्ट वीडियो में देखा था कि हमने जो है लिमिट की प्रॉपर डेफिनेशन देखी थी, राइट right? और इसके कुछ एग्जाम्पल्स भी देखे थे हमने, बट हो सकता है उनसे आपसे क्लियर, मतलब क्लियर ना हुआ, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट थोड़ा ऐसा है कि आपको क्लियर होना बहुत जरूरी है, ठीक है। और ये आपका ट्वेल्थ में यूज होने वाला है, डेरिवेटिव के लिए यूज होगा ये, मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। तो ये जरूरी है कि आपको ये वाला टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो, इसलिए मैंने ट्वेल्थ का स्टार्ट कराने से पहले मैं लिमिट का ये वाला चैप्टर करा रही हूँ इलेवंथ का, ताकि आपको सारे कॉन्सेप्ट क्लियर रहे, मतलब जो बेसिक्स है वो क्लियर रहे, राइट। तो मैंने वहां पे कुछ एक दो एग्जाम्पल्स देखे थे बिल्कुल बेसिक बेसिक। आज इसमें हम एक दो एग्जाम्पल और देखने वाले हैं ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट है बिल्कुल पक्का हो जाए, ठीक है, ताकि आप कोई भी मतलब क्वेश्चन जो अटेम्प्ट करो तो वो पूरा एक मतलब एक बार में ही हो जाए आपको कोई भी क्वेश्चन लिमिट का। और लिमिट के बाद ही आपका आता है डेरिवेटिव, तो डेरिवेटिव बेस्ड है पूरा का पूरा किस पे, लिमिट पे, राइट। तो इसलिए मैं टॉपिक को थोड़ा ज्यादा चला रही हूँ कि आपका बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए हमारा। तो इसमें मैंने लिया है कुछ एक दो एग्जाम्पल्स और लिए हैं ताकि आपको कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाए। तो एग्जाम्पल फर्स्ट देखते हैं हम पहले, और ये मैंने NCERT का ही उठाया ताकि अगर आप रीड भी करने बैठते हो NCERT से तो आपको ये वीडियो देखने के बाद पूरा कॉन्सेप्ट जो है बिल्कुल क्लियर हो जाए, और अगर रीडिंग कर रहे हो तो ये हो कि हाँ भाई आपको सब आता है, ठीक है। तो इसलिए मैंने अभी ये वाले एग्जाम्पल्स उठाए, इसके बाद हम एडवांस एग्जाम्पल भी करेंगे, कुछ क्वेश्चंस करेंगे, बट ये चैप्टर होने के बाद, राइट। तो यहाँ पे देखो मैंने एग्जाम्पल लिया, consider the function f of x is equal to x plus ten, find the limit of this function at x is equal to five. ये वाला एग्जाम्पल मैंने लास्ट वीडियो में भी लिया था, बट वहां पे क्या था कि मैंने शॉर्ट वे में आपको थोड़ा हिंट दिया था बस, राइट। इसमें हम पूरी प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो मैं ये एक्सपेक्ट करती हूँ कि आप जब वीडियो, वीडियो देख लोगे तो ये कॉन्सेप्ट तो आपको बिल्कुल हो ही जाएगा क्लियर। तो आपके पास अभी एग्जाम्पल है कि आप f of x is equal to x plus ten, यहाँ पे मैं क्या कैलकुलेट करना है, find the limit of this function at x is equal to five, right. तो हमें क्या करना है, लिमिट फाइंड करनी है x is equal to five. तो फर्स्ट ऑफ ऑल लिमिट की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए, जो कि आप वीडियो देख चुके हो, राइट। तो अब लिमिट मतलब कि क्या होता है कि हमारे कोई एक पर्टिकुलर पॉइंट है उसको मतलब हम टेंड कर रहे हैं, राइट, कि आप फाइव मतलब पुट कर रहे हो फाइव वैल्यू वहां पे, तो हमारा फंक्शन जो कहाँ लाई करता है। तो इस तरीके से हमारा लिमिट का थोड़ा कॉन्सेप्ट है, आप लास्ट वीडियो देखोगे तो आपको पक्का क्लियर हो जाएगा ये वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो अब हम देखते हैं इसमें एग्जाम्पल। तो मैंने जैसे लास्ट वीडियो में बताया आपसे कि जो लिमिट है वो हमारी इस फंक्शन की, ठीक है, किसी भी तरह से लाई कर सकती है, मतलब जो फाइव है जरूरी तो नहीं बिल्कुल एग्जैक्ट फाइव हो, फाइव के लेफ्ट साइड से भी हो सकती है, ठीक है, और फाइव के राइट साइड से भी मतलब अप्रोच कर सकती है इसे, राइट। मतलब कि फाइव के लेफ्ट में भी कुछ वैल्यूज होंगी और फाइव के राइट में भी कुछ वैल्यूज होंगी। तो हम इसके इर्द गिर्द की वैल्यूज बेसिकली यहाँ पे पुट करते हैं, उसके बाद जो हमारी लिमिट आती है फाइनल, वो हमारा आंसर होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हमारा इसी तरीके से होगा कि अगर आप लिमिट कैलकुलेट कर रहे हो तो हो सकता है कुछ इसके लेफ्ट में लाई करे वैल्यूज, हो सकता है कुछ राइट में लाई करे। मतलब कि सिंपली क्या है, जैसे फाइव का अगर आप नंबर लाइन ड्रॉ करते हो तो फाइव के लेफ्ट साइड में क्या क्या वैल्यूज हो सकती है, इधर फोर हो सकता है, थ्री हो सकता है, इधर राइट में सिक्स सेवन बट अब four and five and five and six इनके बीच में भी तो बहुत सारी वैल्यूज़ हो सकती है ना। मतलब फाइव के जस्ट अगर इधर जाए तो कौन कौन सी वैल्यू हो सकती है? Four point nine four point nine nine इस तरीके से। और फाइव के अगर राइट साइड में मैं देखूँ तो कौन कौन सी वैल्यू हो सकती है? Five point zero zero one five point zero zero one इस तरीके से वैल्यूज़ हो सकती है। राइट तो ये हमारा जो क्वेश्चन है, इसी तरीके से हम इसे प्रोसीड करने वाले हैं। तो बेसिकली आपको माइंड में ये रहना चाहिए कि आप एग्जैक्ट वैल्यू पुट नहीं कर रहे हो जस्ट उसके इर्द गिर्द की वैल्यूज़ आप देख रहे हो राइट तो यहाँ से हमारा कॉन्सेप्ट आ जाता है किसका? Left hand limit and right hand limit का, जिसको हम simply R H L and L H L से डिनोट कर देते हैं। ओके तो अब देखते हैं इस क्वेश्चन को हम कैसे सोल्व uh, करते हैं। तो यहाँ पे देखो let us compute the value of the function f of x for x near to five मतलब कि वही जो मैंने आपको बताया फाइव के नियर जितनी वैल्यूज़ होंगी, उस पर हम जो है फ़ंक्शन की वैल्यूज़ कैलकुलेट करेंगे। मतलब बेसिकली अगर मैं एक्स के लेफ़्ट मतलब फाइव के लेफ़्ट में देखती हूँ तो suppose four point nine nine something values है, ठीक है? तो अब मैं 4.9 को जो है इसमें पुट करूँगी एक्स की जगह। जैसे आप कोई ग्राफ की भी वैल्यू फाइंड करते हो तो मतलब ग्राफ ड्रॉ करते हो तो उसमें भी तो आप एक्स और वाई की वैल्यूज़ पुट करते हो। तो अगर मेरे को एक्स फोर पॉइंट नाइन पे देखना है तो मैं फ़ंक्शन में पुट करूँगी। फ़ंक्शन क्या है मेरा एक्स प्लस टेन तो यहाँ पे simply four point nine nine plus ten कर दोगे तो यहाँ पे हमारा कुछ आंसर आ जाएगा, जो कि कितना आएगा? Fourteen point nine nine something right इसी तरीके से आपको क्या करना है? राइट साइड वाली वैल्यूज़ पुट कर देनी है मतलब सिंपली five point zero zero one आप पुट कर दो। ये कहाँ पुट करना है? इस फ़ंक्शन में। तो ये simply five point zero zero one plus ten हो जाएगा। और फिर ये हमारा किसमें आ जाएगा? Fifteen point zero zero one के अप्रोक्स राइट तो इस तरीके से हमें देखना है। तो अगर मैं लेफ़्ट वाला पुट करती हूँ तो मेरे पास कैसा आंसर आता है कि अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट जो पॉइंट होगा मेरा some points near and to left are 4.9, 4.95, 4.99, 4.995 ये तो हो गया आपकी लेफ़्ट की वैल्यू सिमिलरली मेरे पास हो सकती है राइट की वैल्यूज़ ठीक है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि राइट साइड में कौन कौन सी हो सकती है? 5.001, 5.01, 5.1 ठीक है ये मेरे सारे पॉइंट्स कहाँ पे है? फाइव के राइट साइड में है। और ये वाले कहाँ है? फाइव के लेफ़्ट साइड में राइट तो अब हम ये सारी जो वैल्यू है वो फ़ंक्शन में पुट करते हैं। उसके बाद जो है मेरा ये क्या आता है निकल के देखो। अगर मैं x की वैल्यू 4.9 पुट करती हूँ मतलब यहाँ पे कि सिंपली आपके पास f of x जो है x plus ten है अगर मैं यहाँ पे x की वैल्यू 4.9 पुट करती हूँ तो मतलब कि x की जगह आपको 4.9 पुट करना है राइट तो ये आ जाएगा हमारा 14.9 तो इसलिए मेरा यहाँ पे 14.9 आ गया। सिमिलरली आप ये पुट करोगे सिमिलरली आप ये पुट करके निकालोगे एफ़ एक्स की वैल्यू राइट सिमिलरली मैं राइट साइड वाली वैल्यू निकालूँगी। तो आप इस टेबल में प्रॉपर वे में देख सकते हो कि मैंने किस तरीके से मतलब इनको अरेंज करके मतलब कैसे वैल्यूज़ लिमिट वगैरह मतलब एक्स फाइव के लेफ़्ट साइड में फाइव के राइट साइड में इसमें पुट करके मैंने वैल्यूज़ निकाली है राइट तो हमारा ये इस तरीके से तो अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे देखो हमें रिजल्ट क्या निकालना है बेसिकली वो आपको देखना है। अगर मैं फाइव के लेफ्ट वाली वैल्यूज पुट करती हूँ तो जो मेरी सारी वैल्यूज है वो किसको अप्रोच कर रही है, 14.9 है। जैसे आपको पता है अगर मेरा 14.6 हो जाता है, मतलब 5 से अगर ज्यादा पॉइंट के बाद डेसिमल के बाद आ जाता है पॉइंट, तो मेरा वो 15 को अप्रोच करने लग जाता है। और ये तो हमारा 14.9 है, राइट, तो ये तो हमारा कंप्लीटली 15 को अप्रोच करेगा। एंड अगर हमारा 15.001 है तो ये हमारा किसको अप्रोच करेगा, अब 0.5 से ज्यादा तो है नहीं, 0.0 है मतलब 5 से बहुत कम, तो ये हमारा किसको अप्रोच कर देगा, 15 को, जो आपने अप्रोक्सीमेशन पहले पढ़ा होगा क्लास में, राइट। तो ये हमारा किस तरीके से हो जाएगा, अब नेक्स्ट स्टेप देखना अब कि we can see that value of f of x at x is equal to 5 should be greater than 14.995 and less than 15.001। मतलब कि क्या कहना चाह रहा है कि जो एफ ऑफ एक्स की जो वैल्यू, फंक्शन की जो वैल्यू है आपकी, वो आपकी ग्रेटर देन होनी चाहिए किससे, 14.995 से, एंड लेस देन होनी चाहिए किससे, 15.001, राइट। तो मतलब कि क्या कहना चाह रहा है कि आपकी 14 से तो ज्यादा होनी चाहिए और फाइव, 15 से ज-, कम होनी चाहिए, क्योंकि जो 5 है हमारा वो 4 के रा-, अ, राइट साइड में लाई करता है और 5.001 के लेफ्ट साइड में लाई करता है 5, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे कह रहा है कि हमारा लेस देन होनी चाहिए 15.001 एंड ग्रेटर देन होनी चाहिए 14.995, ओके। तो ये हमारा आप कैसे हम इसको लिख सकते हैं प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन में, Uh, therefore we can see that the value of f of x, uh, at x is equal to 5 as dictated by number to left of 5 is 15। कि अगर हम 15 के le-, मतलब, uh, 5 के लेफ्ट में देखते हैं तो हमारी जो वैल्यू आ रही है कितनी आ रही है, 15, ठीक है। सिमिलरली अगर हम राइट साइड देखेंगे तो वो कितनी आ रही है हमारी, वो भी 15 आ रही है। तो इसको हम लिखेंगे किस तरीके से, लेफ्ट और राइट का जो फंडा है उसको हम किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, क्वेश्चन हमारा ये आता है, राइट। तो वो देखेंगे अभी। तो यहाँ पे देखो अगर मैं लेफ्ट साइड का लेके चल रही हूँ कि, अ, लेफ्ट साइड में मतलब हम कैसे देखेंगे लेफ्ट ऑफ 5 में, तो हम सिंपली कैसे डिनोट कर देंगे कि limit x tends to 5 minus f of x is equal to 15। मतलब कि सिंपली आप कैसे कैलकुलेट कर दोगे पूरी लिमिट को, ये आपके पास एफ ऑफ एक्स है, एक्स टेंड्स टू आपको दिखाना है 5, तो ये डायरेक्ट आप नहीं निकालोगे क्योंकि 5 के लेफ्ट साइड में भी हो सकती है, राइट साइड में भी। तो आपको सिंपली पहले लेफ्ट साइड में निकालनी पड़ेगी। लेफ्ट साइड में मतलब बेसिकली आप अब यहाँ पे फंक्शन की वैल्यू पुट कर दो, that is x plus 10, ठीक है। तो 5 माइनस का मतलब ये है कि 5 से लेस वाले वैल्यूज देख रहे हो, बट ये कॉन्सेप्ट देखने के बाद ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि 5 अगर लेस देन देख रहे हो मतलब बेसिकली आप 5 ही पुट कर रहे हो, क्योंकि हमारा अप्रोक्सीमेशन में रिजल्ट हमारा वही आ रहा है। तो आप सिंपली यहाँ पे 5 प्लस 10 करके निकालोगे तो 15 आ जाएगा, राइट। तो सिमिलरली अब हम देख सकते हैं कि अगर मुझे राइट साइड देखना है 5, अ, के, तो मेरा क्या आ जाएगा, सिमिलरली मैं राइट हैंड लिमिट दिखा दूँगी 5 प्लस करके, जो प्लस वाला जो साइन है वो मेरे को शो कर रहा है राइट हैंड लिमिट, ठीक है, और जो माइनस का जो साइन है वो क्या शो कर रहा है, लेफ्ट हैंड limit, right. तो ये हम इस तरीके से, अब देखो मैंने लेफ्ट हैंड भी निकाल ली, राइट हैंड भी निकाल ली, तो मैं इसको डिनोट कैसे करूँगी, मतलब लिखूं किस तरीके से पूरा फंक्शन, तो वो हमारा हो जाएगा इस तरीके से कि hence left hand limit and right hand limit of f of x equal to 15, that is limit f x tends to 5 minus f of x is equal to limit x tends to 5 plus f of x is equal to 15। ठीक है, तो ये मेरा क्या इंप्लाई करता है कि limit x tends to 5 f of x is equal to 15, right. अगर मेरा लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट इक्वल हो जाता है तो मैं उसको इस तरीके से रिप्रेजेंट करती हूँ, राइट। तो I hope आपको ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया होगा। मतलब जस्ट मैंने क्या करा है, 5 की लेफ्ट साइड वाली देखी है, 5 के राइट साइड वाली वैल्यूज देखी है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग मैंने फंक्शन में पुट कर दिया है। तो हमारा पूरा जो है किस तरीके का आ जाएगा, मतलब अगर हम देखें टेबल में तो ये हमारा इस तरीके का बनता है। अगर मैं लेफ्ट साइड का पुट करती हूँ, सिमिलरली मैं राइट साइड का पुट करती हूँ, तो मेरा ये 15 को अप्रोच कर रहा है पूरा, राइट। तो इस तरीके से मुझे ये वाला जो क्वेश्चन है फॉरवर्ड मतलब, अ, करना है कंप्लीट। अब <clears throat> सिमिलरली मैंने नेक्स्ट एग्जाम्पल लिया है, वो भी सेम इसी की तरह है, मतलब थोड़ा सा चेंज है बस, कि consider the function f of x is equal to x cube. अब आपके पास है suppose f of x is equal to x cube, मतलब एक क्यूबिक फंक्शन गिवन है और उसमें आपको लिमिट फंक्शन, अ, लिमिट फाइंड करनी है at x is equal to 1, right. तो ये हम कैसे, अब डायरेक्ट आप लिमिट ये एक्स टेंड्स टू 1 करके, ठीक है, यहाँ पे एफ ऑफ एक्स पुट करोगे तो limit x tends to 1 और एक्स, अ, फंक्शन का एक्स क्यूब, ये आप डायरेक्ट तो पुट करोगे नहीं, ठीक है, क्योंकि हमें नहीं पता ना कि एग्जैक्ट 1 है या नहीं है। वो कह रहा है at x is equal to 1, मतलब कि 1 के लेफ्ट में भी हो सकती है और 1 के राइट साइड में भी वैल्यूज हो सकती है लिमिट की, ठीक है। तो ऐसे हम सिमिलरली इस वे में हम प्रोसीड कर लेंगे, जैसे मैंने लास्ट वाला करा है कि we tabulate the values of f of x at x near to 1, मतलब कि हम 1 के नियर, अब नियर में तो हमारी किस तरीके की वैल्यू हो सकती है, लेफ्ट साइड वैल्यू भी हो सकती है, राइट साइड वाली वैल्यूज भी हो सकती है। लेफ्ट वाली कौन कौन सी हो सकती है, अब देखो यहाँ पे ये हमारा 1 है, 1 के साइड में क्या आता है, 0 आता है, 1 के राइट साइड में क्या आता है, 2 आता है। तो 1 के लेफ्ट साइड में कौन कौन सी वैल्यू जा रही होगी डेफिनेशन में अगर, अ, देखें हम, तो ये कैसे आ जाएगा हमारा, अ, 0.9 हो गया, 0.8 हो गया, इधर 0.99, अ, इस तरीके की सारी वैल्यूज होगी। एंड अगर हम राइट साइड की बात करते हैं तो राइट साइड में कौन कौन सी वैल्यू जाएगी, 1.001, 1.1, 1.112, इस तरीके की सारी वैल्यूज हो जाएगी, ठीक है, या फिर 1.009। तो ये हमारी राइट साइड की वैल्यूज और ये वाली जो हमारी लेफ्ट साइड की वैल्यूज, राइट, ये वाली राइट साइड की वैल्यूज, ये वाली लेफ्ट साइड की वैल्यूज।
राइट। तो हमें इस तरीके से ये क्वेश्चन करना है सिमिलर वे में जो हमने लास्ट वाला भी करा है। तो हम सारी वैल्यूज यहाँ पे जो है फाइंड कर लेंगे कि आप 0.9 पे चेक कर रहे हो, 0.99 पे चेक कर रहे हो फंक्शन की वैल्यू, ठीक है, 0.99। अब हो सकता है आपको डाउट आई है, वैसे तो आपको पता ही है कि एफ ऑफ एक्स कैसे कैलकुलेट कर रहे हो। सिंपली एफ ऑफ एक्स में जब आप ये 0.9 पुट करते हो तो यहाँ पे बेसिकली 0.9 का क्यूब, ठीक है, तो 9 का क्यूब आप 0.9 का क्यूब निकालोगे तो वो आपका इस तरीके का आएगा, राइट। सिमिलरली अगर आप ये वाली वैल्यूज पुट करते हो, मतलब one point zero one, zero zero one, तो 1.001 पुट करते हो तो 1.001 का क्यूब आ जाएगा, ठीक है। तो इसको आप कैलकुलेट करोगे फंक्शन की वैल्यू तो मेरे पास आती है ये वाली, राइट। तो हम इस तरीके से कैलकुलेट कर रहे हैं। तो अब आप देख पा रहे हो कि अगर मैं लेफ्ट साइड की वैल्यूज पुट कर रही हूँ, मतलब एक्स की अगर मैं लेफ्ट साइड की वैल्यूज पुट कर रही हूँ तो मेरा ये 0.7 हो गया, 0.9 हो गया, 0.97, 0029 हो गया। ये मेरा बेसिकली 0.9 किसके अप्रोक्स है, 1 के ही तो अबाउट है ना ये। और ऐसे ही अगर मैं x is equal to 1.001 put करती हूँ या फिर 1.01 पुट करती हूँ, ठीक है, तो मेरा ये फिर भी अगेन किसको अप्रोच कर रहा है, 1 को ही अप्रोच कर रहा है, अगर मैं 1 के राइट साइड में देखती हूँ तो भी, ठीक है। तो मैं इसको क्लिक कैसे सकती हूँ, therefore we can see that f of x at x is equal to 1 should be greater than 0.997, greater than मतलब कि इससे तो ज्यादा होना चाहिए, ठीक है, और 1.001 से जो है लेस होना चाहिए। तो मतलब कि कहीं इनके बीच में जो है वैल्यूज मेरी लाई कर रही होंगी। मतलब अगर मैं और अच्छे से दिखाऊं आपको तो बेसिकली यहाँ पे कुछ आपकी वैल्यूज लाई कर रही होंगी जीरो पॉइंट इनके बीच में, राइट। तो यहाँ पे वही बोला है कि therefore we can see that f of x at x is equal to 1 should be greater than 0.9970 and less than 1.00300, right. तो मतलब कि हम इसको किस तरीके से लिख सकते हैं अब कि, uh, therefore we can see that वे हमारा हो गया। तो लेफ्ट साइड का अगर हम देखते हैं तो लेफ्ट साइड का क्या हो जाएगा कि limit x tends to 1 minus, वही जो मैंने आपको बताया लेस देन को आप कैसे दिखाते हो, माइनस uh, करके, ठीक है। तो f of x is equal to 1 आ रहा है मेरा अगेन, क्योंकि 1 को अप्रोच कर रहा है फंक्शन की वैल्यू। सिमिलरली अगर मैं राइट साइड वैल्यू, वैल्यू निकालूँगी 1 के, तो हमारा ये अगेन 1 को ही अप्रोच कर रहा है। तो अब आप देख पा रहे हो कि मेरा left hand limit and right hand limit, अगर मैं लेफ्ट हैंड लिमिट देखूँ या फिर राइट हैंड लिमिट देखूँ, वो दोनों मेरी क्या आ रही है, इक्वल आ रही है। तो मैं कह सकती हूँ कि limit, uh, f of x, x tends to 1 is equal to मेरा क्या है, 1 है, राइट। तो हमारा बस सिंपली ये हो जाएगा कि this implies this equal to this is equal to 1। तो मेरा बेसिकली ये हमारा क्या हो जाएगा कि this conclude that limit is equal to 1, या फिर सिंपली आप लिख के देख सकते हो, मतलब दिखा सकते हो x tends to 1 f of x is equal to 1, ठीक है गाइस, तो ये हमारा है लिमिट का कॉन्सेप्ट एंड आई होप आपको ये वाला जो कॉन्सेप्ट है बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और हम एक दो एग्जाम्पल्स और देखेंगे इस पे बेस्ड थोड़े हायर लेवल के, ठीक है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो आई होप आपको ये वाले दोनों एग्जाम्पल तो अच्छी तरह क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी डाउट आता है इन केस तो आप कमेंट कर देना, वहां पे मैं आपका थोड़ा ट्राई करूंगी डाउट सोल्व करने का, ठीक है। So yeah guys, that's all for today's lecture. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.